सावन का महीना चल रहा है इसमें बेचोगे तो हम जेल भिजवा देंगे डर।
बंद करो दुकान फटाफट। बंद करो बंद। बंद करो यहाँ से जाओ।
The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the live TV और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रहमान। उत्तर प्रदेश में बजरंग दल के लोग अपने आप को सरकार, प्रशासन, किसी भी कानून से ऊपर समझने लगे हैं और यही वजह है कि उनका आतंक और उनकी हिम्मत लगातार बढ़ती जा रही है। आप सभी को पता है कि सावन का महीना लग चुका है और सावन के महीने में बजरंग दल जैसे जो संगठन है वो खास तरीके से एक्टिव हो जाते हैं मुसलमानों को परेशान करने के लिए, उन्हें धमकी देने के लिए और उन पर अत्याचार करने के लिए। उत्तर प्रदेश के बरेली से एक वीडियो सामने आ रहा है जिसमें बजरंग दल के सदस्य जो हैं वो एक मुस्लिम की मीट की दुकान पर जबर ज़बरदस्ती घुसते हैं और उसकी तलाशी लेते हैं। बाकायदा ये धमकी भी देते हैं मुसलमानों को कि सावन के महीने में तुमने दुकान खोल रखी है, दुकान बंद कर दो, तुम्हें नहीं पता कि सावन के महीने में दुकान नहीं खोलते, दुकान बंद कर दो नहीं तो तुम्हें जेल भिजवा देंगे। और बाकायदा सरेआम दुकान बंद करने की धमकी दे रहा है। सवाल तो ये है कि ये बजरंग दल के जो लोग हैं, गुंडे हैं, इन्हें किसने हक दिया मुस्लिम दुकान में जबरदस्ती घुसने का और तलाशी लेने का? इसी के साथ यहाँ पर सवाल ये भी खड़ा होता है कि ये कोई कानून है, सरकार है, पुलिस है, प्रशासन है, इन्हें किसने हक दिया इस तरह के निर्देश देने का, खुलेआम तरीके से इस तरह की धमकी देने का, या फिर ये कहने का कि सावन के महीने में दुकान खोलोगे तो जेल भेज देंगे। अब ये हर साल का हो गया है दोस्तों, हर साल सावन आते हैं और हर साल मुसलमानों को इसी तरीके की धमकियां दी जाती हैं, उनकी दुकानों के बाहर हल्ला किया जाता है, दुकानों में ज़बरदस्ती घुसा जाता है, तलाशियां ली जाती हैं और उन्हें बंद करने की धमकियां दी जाती हैं। अब आप ही सोचिए कि बजरंग दल वालों की हिम्मत जो है वो लगातार बढ़ रही है, उनको ऐसा हक किसने दिया और क्यों दिया? अब आपको तस्वीर दिखाएंगे। इस वीडियो को ट्विटर पर इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से शेयर किया गया है और इसमें लिखा है कि कौन शय दे रहा है इनको। आगे लिखा है, यूपी के बरेली में बजरंग दल के गुंडों को यह हक किसने दिया कि वो मुसलमानों की दुकानों की तलाशी लें, मुसलमानों की मीट की दुकानों को जबरन बंद करवाएं, ऊपर से ये धमकी दें कि ये सावन के महीने में मीट बेचोगे तो जेल भेज देंगे। कौन है ये गुंडे, किसकी शय पर नाच रहे हैं? क्या यूपी सरकार ने इनको खुली छूट दे रखी है? क्या इनके लिए कानून नाम की कोई चीज अब रह नहीं गई है? तो कई तरह के सवाल यहाँ पर खड़े होते हैं कि बजरंग दल वालों को आखिरकार ये हक कौन दे रहा है और वो किसकी शय पर ये काम कर रहे हैं। जबरदस्ती मुस्लिम दुकान में घुसते हैं, तलाशी लेते हैं और बाकायदा सरेआम खुलेआम धमकी दे रहे हैं कि सावन के महीने में दुकान खोलोगे तो जेल भेज देंगे। वीडियो का सबसे पहला हिस्सा देखिए। इस वीडियो में बजरंग दल के जो गुंडे हैं वो जबर जबरदस्ती दुकान में घुसते हैं और दुकान की तलाशी लेते हैं। दुकान में जो फ्रिज है, दुकान में जो आ, आ, बोरे हैं, पन्नियां हैं, उनको खंगालते हैं, तलाशी लेते हैं। देखिए वीडियो।
नहीं हम लोगों को भैया आप लेट हो।
लेट बैठे हैं बताए।
कुछ नहीं होगा आप कर दे कर तो तुम।
तो वीडियो आपने देखा जिसमें बजरंग दल के लोग दुकान में घुसकर जबर, जबरदस्ती तलाशी ले रहे हैं। और उसके बाद एक और वीडियो देखिए, वीडियो के दूसरे हिस्से में आप सुनेंगे कि वो बाकायदा धमकी दे रहा है। बजरंग दल का सदस्य बाकायदा धमकी दे रहा है मुसलमानों को कि तुम्हें पता नहीं है कि सावन चल रहा है, सावन के महीने में दुकान खोलोगे तो जेल भिजवा देंगे। अब आप बताइए कि ऐसा कौन सा कानून है और ऐसा कौन सा अपराध हो गया कि सावन के महीने में अगर दुकान खोलेंगे मीट की तो उसमें जेल भेज दिया जाएगा। लेकिन बजरंग दल वाले इस तरह की धमकी खुलेआम दे रहे हैं और उन्हें किसी भी बात का डर नहीं है। देखिए वीडियो का दूसरा हिस्सा।
कल बता कल बता कल बता गए थे।
कल बता तो, तो सोई भी नहीं है। ना ना आराम से लेटो भैया, सावन का महीना चल रहा है, इसमें बेचोगे तुम जेल भिजवा देंगे डर।
वीडियो देखा आपने कि किस तरीके से बजरंग दल वाले खुलेआम जबरदस्ती कर रहे हैं, खुलेआम तलाशी ले रहे हैं और किस तरीके से धमका रहे हैं मुसलमानों को। वीडियो का एक आखिरी आखिरी हिस्सा देखिए जिसमें वो खुलेआम चलते चलते भी मुसलमानों को धमकी दे रहा है कि दुकान बंद करो और यहाँ से भाग जाओ, नहीं तो अच्छा नहीं होगा। वीडियो का तीसरा हिस्सा देखिए।
बंद करो दुकान फटाफट। बंद करो बंद। बंद करो यहाँ से जाओ।
तो वीडियो आपने देखा दोस्तों कि किस तरीके से यूपी के बरेली में मुसलमानों को मीट शॉप खोलने पर धमकियां दी जा रही हैं और ये लगभग हर साल का हो गया है ये दोस्तों। हर साल सावन आते हैं और हर साल मुसलमानों को इसी तरीके से धमकियां दी जाती हैं, प्रताड़ित किया जाता है और सावन के नाम पर उनकी दुकानें बंद करवा दी जाती हैं, धमकियां दी जाती हैं। अब यहाँ पर किस तरीके से ये बजरंग दल वाले जो बोल रहे हैं, धमकी दे रहे हैं कि दुकान जो है बंद कर दो नहीं तो जेल भिजवा देंगे सावन पर दुकान खोलने पर। और इसी तरीके के मामले जो हैं वो हर साल सामने आते हैं। 2014 के बाद से हर साल जब भी सावन आते हैं इसी तरह की तस्वीरें देखने को मिलती है। अब ये मामला जो है वो कुछ नया नहीं रह गया, क्योंकि हर साल ये जो मुसलमानों की मीट की दुकानें बंद करने का इनका हर साल का ये हथकंडा हो गया है। इसी के साथ आपको बता दें कि हिंदुत्व वॉच ने भी इस वीडियो को शेयर किया है और यहाँ पर लिखा है कि जगह बरेली उत्तर प्रदेश, राष्ट्रीय बजरंग दल के सदस्यों ने मुस्लिम स्वामित्व वाली मांस की दुकानों पर छापा मारा और उन्हें बंद करने के लिए मजबूर किया। वीडियो में आप देख रहे हैं कि वो दुकानों में ऐसे तलाशी ले रहे हैं मानो जैसे वो पुलिस हो, प्रशासन हो, वहाँ के जो है अधिकारी हो, लेकिन है क्या वो बजरंग दल के सदस्य है, बजरंग दल के गुंडे जिन्हें कहा जाता है, और वो मुसलमानों की दुकानों में घुसकर तलाशी ले रहे हैं और उनको बाकायदा ये धमकी दे रहे हैं कि दुकान बंद करके यहाँ से भाग जाओ नहीं तो जेल भिजवा देंगे। वहीं आपको बता दें कि एक तरफ कावड़ यात्रा भी शुरू हो चुकी है और सावन भी लग चुके हैं। इन दोनों को देखते हुए मुसलमानों की दुकानों को बंद करने के अलग से निर्देश दिए जा रहे हैं। आप अपनी स्क्रीन पर एक खबर देख रहे हैं, ये खबर जागरण की है। ये खबर है वाराणसी के काशी की। इसमें लिखा है कि काशी में कावड़ यात्रा वाले रूट पर बंद रहेंगी मीट की दुकानें, दो महीने तक ये प्रतिबंध जो है वो जारी रहेगा।
आप सोचिए कि एक तरफ कावड़ यात्रा के लिए प्रशासन और सरकार जो है उनके स्वागत में फूल बिछा रहे हैं, उनके स्वागत में खुद बिछे जा रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ किस तरीके से अन्याय किया जा रहा है। कावड़ और सावन को देखते हुए मुसलमानों की दुकानों को, जो मीट की दुकानें हैं, गोश्त की दुकानें हैं, उनको दो महीने के लिए बंद करने का निर्देश दिया है। अब आप सोचिए कि जिनका उस दुकान से गुजारा चलता है, जाहिर सी बात है जिसने दुकान खोल रखी है उसका दुकान से ही गुजारा चलता है, घर का किराया, मकान का किराया, बच्चों की पढ़ाई, दवाइयाँ, खर्चे, राशन, वो सब कहाँ से होगा? जब दो महीने दुकान बंद रहेगी तो इस तरह के खर्चे कहाँ से पूरे होंगे? लेकिन प्रशासन और सरकार ने बिना कुछ सोचे समझे इस तरह का निर्देश जो है वो मुसलमानों को सुना दिया और उसके बाद आप जानते हैं कि किस तरह की तस्वीरें सामने आती हैं। आप अपनी स्क्रीन पर ये पूरी खबर देख रहे हैं जिसमें लिखा है कि कांवड़ यात्रा और सावन मेला जो है वो चार जुलाई से शुरू हो चुका है, एक डेढ़ महीने तक ये जो सावन है वो रहता है। वहीं नगर निगम ने कांवड़ यात्रा वाले रूट पर मीट की दुकानों पर प्रतिबंध लगा दिया है। ये प्रतिबंध पूरे दो महीने तक जारी रहेगा, यानी कि दो महीने तक जिनकी वहां पर दुकानें हैं उनका घर गुजारा कैसे होगा, उनकी कमाई से, उनकी कमाई का आसरा जो है प्रशासन ने छीन लिया, उनकी दुकानों पर प्रतिबंध लगा दिया, वो कैसे घर गुजारा करेंगे, अपने बच्चों को कैसे पालेंगे, स्कूल कॉलेज की फीस कैसे भरेंगे, माँ बाप की दवाई कैसे लेंगे, इसका कोई भी इलाज जो है वो प्रशासन के पास नहीं है। प्रशासन ने सिर्फ कांवड़ यात्रा और सावन के मेले के चक्कर में ये फैसला जो है वो सुना दिया है। वहीं आपको बता दें कि बुलंदशहर में भी इस तरह का एक निर्देश सामने आया है। बुलंद बुलंदशहर में भी सावन महीने में मीट की दुकानों को बंद रखने का निर्देश बाकायदा प्रशासन की तरफ से दिया गया है। ये सभी खबरें ये दिखाती है कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास सिर्फ एक ढोंग है, सिर्फ एक चुनावी नारा है, इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं। क्योंकि आ, हम अक्सर देखते हैं कि जब भी हिंदुओं के कोई त्यौहार आते हैं तो इसी तरीके की चीज़ें जो है वो मुसलमानों के साथ की जाती हैं। सावन महीने, सावन का जो महीना है वो चार जुलाई से शुरू हो चुका है और ये महीना तकरीबन डेढ़ से दो महीने तक चलता है। चार जुलाई को शुरू हुआ सावन जो है वो इकतीस अगस्त तक चलेगा। तो इकतीस अगस्त तक जिनकी मीट की दुकानें हैं, चाहे वो मुस्लिम हो, हिंदू हो, किसी भी धर्म के हो, जिनकी मीट की दुकानें हैं वो कैसे अपना घर गुजारा करेंगे और कैसे अपने घर का राशन पानी करेंगे, इसकी चिंता जो है वो सही सरकार को है, ना ही प्रशासन को है, क्योंकि सरकार और प्रशासन तो कांवड़ियों के स्वागत और सावन मेले की तैयारियों में व्यस्त है। अब आप इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं? जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के बरेली में भी एक मामला देखने को मिल गया और ये शुरुआत है, अभी ऐसे और कई मामले, कई तस्वीरें देखने को मिलेंगी। ये हर साल का हो गया कि सावन के महीने में मुसलमानों से कहा जाता है कि अपनी मीट की दुकानें बंद रखो, तुम मीट नहीं बेचोगे, दुकान खोली तो जेल भिजवा दिया जाएगा। और कई मामले में तो ऐसा किया भी जाता है, मुसलमानों के साथ मारापीटी की जाती है, उन्हें जबरन तरीके से जो है धमकियां दी जाती हैं, डराया धमकाया जाता है ताकि वो अपनी दुकानें ना खोलें। ये सब एक डर का माहौल तैयार करने के लिए है, अपना वर्चस्व कायम करने के लिए किया जा रहा है। लेकिन अफसोस कि सरकार और प्रशासन ये सब खामोशी से खड़े होकर के देख रहा है। आप इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं? जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के बरेली में मुसलमान की मीट की दुकान पर बजरंग दल के ये गुंडे जो हैं जबरदस्ती घुसते हैं, तलाशी लेते हैं और उसके बाद धमकी भी देते हैं कि सावन के महीने में अगर दुकान खोली तो जेल भिजवा देंगे, दुकान बंद करके यहाँ से भागो।
आप इसे लेकर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
The Live TV, सच सबसे आगे।